Hello everyone, a very warm welcome to all of you on Dr. Shweta Verma Homeopathic Clinic channel. दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर श्वेता। दोस्तों, आज मैं आप सभी को बताऊंगी कि यदि आपको dengue fever है तो आप अपनी immunity को कैसे बढ़ाएं और सबसे इम्पॉर्टेंटली आप की अगर platelets जो हैं वो डाउन जा रही हैं तो आप platelets को कैसे बढ़ाएं। दोस्तों, प्लेटलेट कम होने से होता क्या है, क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं, क्या आप ये सब जानते हैं? मैं आपको बताती हूँ। देखिए, अगर किसी के शरीर में platelets कम हो जाएं तो उसका जो ब्लड है, अगर कहीं कट लग गया या उसको कोई चोट लग गई है तो वो उसका ब्लड फ्लो जो है वो रुकेगा नहीं, यानी कि उसकी कोगुलेशन जो है वो नहीं हो पाएगी। ठीक है, इसलिए platelets का नॉर्मल काउंट होना बहुत ज़रूरी है। Dengue fever में जैसे बहुत से केसेस हैं जो मेरे पास आते हैं जिनकी platelets बहुत डाउन हो जाती है, twenty five thousand, thirty, forty thousand तक हो जाती है। तब मैं उन्हें बताती हूँ कि देखिए, ऐसे होम्योपैथी में दो ऐसे tinctures हैं जो कि बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, आपकी immunity को भी बढ़ाते हैं और आपकी platelets को भी तुरंत उठाएंगे। दोस्तों, platelets के लिए मेरी एक और वीडियो है, आप वो ज़रूर देखिएगा, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत हेल्प मिलेगी उससे। और यदि आप किसी पेशेंट को जानते हैं जिसे डेंगू हो गया है या फिर आ, कोई भी ऐसा एरिया है जहाँ पर डेंगू बहुत ज़्यादा फैल गया है, आप ये वीडियो वहाँ तक ज़रूर पहुँचाए पहुँचाइएगा। दोस्तों, अब मैं आपको बताती हूँ ऐसे कौन से दो होम्योपैथिक Motherr tinctures हैं जो कि आपकी immunity के लिए बहुत अच्छे हैं और platelets को बढ़ाने के लिए बहुत अच्छे हैं। ये है Ocimum sanctum का टिंचर एंड Carica papaya का टिंचर। आप दोनों के पिक्चर जो है मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं, उसमें साफ-साफ नाम भी दिया हुआ है या फिर मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका फुल नेम जो है लिखा हुआ है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। दोस्तों, ये जो Ocimum sanctum tincture है ये बना है तुलसी से। तुलसी के वैसे ही इतने फ़ायदे होते हैं तो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना बेनिफिशियल होता है। ये immunity पावर को बहुत स्ट्रॉन्ग कर देता है। इसके अलावा Carica papaya जो है ये पपीते से बना होता है, तो ये भी बहुत बेनिफिशियल है dengue fever के केस में। इससे platelets जो है वो बहुत जल्दी बढ़ते हैं और इसके रिजल्ट्स मैंने बहुत अच्छे देखे हैं। दोस्तों, साथ ही साथ मेरी I hope आपने ये वीडियो भी देखी होगी जिसमें मैंने होम्योपैथिक ट्रीटमेंट बताया है dengue fever के का, तो आप साथ ही साथ वो मेडिसिन भी ज़रूर लें।
अगर आपको स्टिल कोई भी क्वेरी है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, नीचे दिए कमेंट सेक्शन में लिखकर आप मुझसे पूछ सकते हैं। या ये देखिए नीचे मेरा जो है व्हाट्सएप नंबर भी दिया है मैंने, आप वहाँ पर भी मुझे व्हाट्सएप करके मुझसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो जो है आपको पसंद आई है तो उसको लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा because मैं health and homeopathy related videos regularly लाती रहती हूँ और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर श्वेता और फिर मिलूंगी आपसे एक नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Till then stay safe, stay healthy and good luck.